Hello friends, welcome to my YouTube channel. In this video we will discuss about RBI and its function. बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड इंपॉर्टेंट टॉपिक है, डे टू डे लाइफ में भी और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। I am sure आपके तमाम कंसेप्ट्स एंड डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। और अगर आप मेरे साथ टेलीग्राम पर जुड़ना चाहते हो, टेलीग्राम पे जाओ, वहां पे सर्च करो Malik Tutorial और उस ग्रुप को आप ज्वाइन करो। और अगर आप मेरे complete video lectures on economics, mathematics and statistics देखना चाहते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स मिलेंगी जहां पे आपको detail video lecture plus MCQs सारे मिल जाएंगे। Now let us start. हम जानते हैं हर एक कंट्री के अंदर एक सेंट्रल बैंक होता है, ओके, और वो central bank entire banking system of the country को कंट्रोल करता है। ये एक सोल एजेंसी होती है जो नोट को इशू करती है, जो करेंसी को इशू करती है and control the supply of money in the economy, और इकोनॉमी के अंदर सप्लाई ऑफ मनी को भी कंट्रोल करता है। It serve as a banker to the government, यही सर्व करता है as a banker to the government and manage forex, और फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को भी मैनेज करता है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का मतलब यह है कि जो हम foreign currencies as a reserve के तौर पे रखते हैं, क्यों रखते हैं उनको रिजर्व? ताकि कोई भी balance of payment, for example हमने बाहर से क्रूड ऑयल खरीदना है तो वहां पे हम इंडियन करेंसीज का इस्तेमाल नहीं करेंगे, उस वक्त हम foreign currencies like US dollar का इस्तेमाल करेंगे। तो उसको कौन मैनेज करता है? Central bank of the country. और इंडिया का जो सेंट्रल बैंक है वो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। अब ये जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है ये एस्टेब्लिश हुआ था 1935 में under the provision of Reserve Bank of India Act 1934। ये चीज आपको याद रखनी है। और ये कहां पे एस्टेब्लिश हुआ था? सबसे पहला हेडक्वार्टर था इसका कैलकाटा में, ओके। उसके बाद ये परमानेंटली मूव हुआ मुंबई, और ये मूव कब हुआ था? ये मूव हुआ था 1937 में, ओके। इस डेट को भी आप याद रखिएगा। द ओरिजिनली प्राइवेट ओन्ड, और ये जो सेंट्रल बैंक था, ये जो आरबीआई था, ये पहले क्या था? प्राइवेट बैंक था, ओके। और इसको नेशनलाइज्ड किया गया था 1949 में भी। ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। और एक चीज आपको याद रखनी है, जो आरबीआई का लोगो है इसके अंदर क्या-क्या है? एक तो टाइगर है और दूसरा क्या है? पाम ट्री है।
नेक्स्ट हम स्ट्रक्चर ऑफ आरबीआई के बारे में देखेंगे। अब ये जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है इसके तमाम अफेयर्स को गवर्न कौन करता है? Central board of directors. Okay, और इस सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के अंदर 21 मेंबर्स होते हैं। वो 21 मेंबर कौन-कौन होते हैं? पहला गवर्नर होता है, ओके, उसके बाद 4 डिप्टी गवर्नर्स होते हैं, उसके बाद 4 directors nominated by the central bank, 1 from each local board. अब ये जो सेंट्रल बैंक है, जो आरबीआई है, इसके 4 लोकल बोर्ड्स है। वो कहाँ कहाँ पे है? मुंबई में है, कोलकाता में है, चेन्नई में है एंड न्यू दिल्ली में है। इन चारों से एक एक मेंबर को, एक एक डायरेक्टर को इलेक्ट किया जाता है और उसको कौन इलेक्ट करता है? Central government. उसके बाद इसके अलावा 10 डायरेक्टर्स होते हैं, इसको भी नॉमिनेट कौन करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। उसके बाद 2 government officials nominated by the central government. उसके बाद 2 एक्स्ट्रा, अ, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होते हैं, उसको भी कौन इलेक्ट करता है? Central government. और ये टोटल कितने होते हैं? 21 मेंबर्स होते हैं। उसके बाद कुछ और इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखनी है, जो फर्स्ट इंडियन गवर्नर था आरबीआई का वो था सी डी देशमुख। ओके, उसके बाद लॉन्गेस्ट सर्विंग, सर्विंग गवर्नर, जो सबसे ज्यादा लंबे टाइम तक गवर्नर रहा है वो कौन था? बेंगाल रामा राव। ओके, और ये कब से कब तक रहा था? 1949 से लेके 1957। डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए मैंने यहाँ पे डेट नहीं लिखी है, आप बस ये याद रखिएगा जो longest serving governor of RBI है वो कौन है? बेंगाल रामा राव। ओके, उसके बाद जो शॉर्टेस्ट सर्विंग गवर्नर है, शॉर्टेस्ट सर्विंग गवर्नर कौन है? अमिताव घोष, और ये रहा था सिर्फ 20 डेज के लिए। ओके, नाउ अब हम डिस्कस करेंगे preamble of Reserve Bank of India. The preamble of Reserve Bank of India describes the basic function of Reserve Bank of India. जो preamble Reserve Bank of India है उसके अंदर क्या लिखा है? Basic function of Reserve Bank of India. कभी-कभार एग्जामिनेशन में ये पूछा जाता है कि जो आरबीआई का प्रियम्बल है उसके अंदर क्या लिखा है, तो आपने क्या लिखना है? Basic functions of Reserve Bank of India. Okay, जो प्रियम्बल है आरबीआई का मैंने यहां पे लिखा हुआ है, to regulate the issue of bank notes and keeping of reserve. जो आरबीआई है वो क्या करेगा? इशू करेगा बैंक नोट और रिजर्व को भी रखेगा with a view to securing monetary stability. अब वो रिजर्व क्यों रखेगा? In order to secure the monetary stability. जैसे कि commercial bank cash reserve ratio किसके पास रखता है? आरबीआई के पास रखता है। And generally to operate the currency and credit system of the country. और करेंसी एंड क्रेडिट सिस्टम यानी कि लोन का जो सिस्टम है इसको भी कौन कंट्रोल करेगा? इसको ऑपरेट करेगा आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। उसके बाद to have a modern monetary policy framework, और जो आरबीआई है वो तमाम मॉनेटरी पॉलिसी को भी फ्रेम करेगा, जो कि हमने ऑलरेडी एक वीडियो में डिस्कस की थी। To maintain the price stability while keeping in mind the objective of economic growth. उसके बाद जो प्राइस स्टेबिलिटी है उसको भी कौन मेंटेन करेगा? Reserve bank of India. Now अब हम डिस्कस करेंगे main role and function of RBI. Let us start. सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे issue of notes. The Reserve Bank has a monopoly for printing the currency notes in the country. Reserve Bank of India को कंप्लीट मोनोपोली है in printing the currency notes in the country. RBI के अलावा कोई और दूसरी एजेंसी बिल्कुल भी नहीं है जो करेंसी को, जो करेंसी नोट्स को क्या करती है, प्रिंट करती है। It has the sole right to issue currency notes of various denomination. ये जो आरबीआई है ये डिफरेंट तरह के नोट्स बनाता है, हंड्रेड रुपी का नोट, फाइव हंड्रेड का, टू थाउजेंड का, तमाम किस्म के नोट्स बनाता है, एक्सेप्ट वन रुपी नोट। जो वन रुपी नोट है इसको आरबीआई इशू नहीं करता है। इसको कौन इशू करता है? Finance minister of India. Okay, अब आपके लिए क्वेश्चन है, at present who is the finance minister of India? Now ये जो करेंसी इशू होता है ये इशू होता है on the basis of minimum reserve system. Okay, Reserve Bank of India ने अडॉप्ट किया है minimum reserve system for printing the currency notes. Okay, since 1957 it maintain gold and foreign exchange reserve of R S two hundred crore. 1957 के बाद जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है इसने मिनिमम रिजर्व सिस्टम के अंदर मेंटेन क्या क्या किया है? Gold and foreign exchange reserve. Foreign exchange reserve मतलब जो फॉरेन करेंसीज है, यूजुअली हम यूएस डॉलर को रखते हैं। ओके, टोटल कितना होता है? 200 करोड़, जिसके अंदर एटलीस्ट 115 करोड़ शुड बी गोल्ड, यानी कि 115 करोड़ की वैल्यू के बराबर गोल्ड होना चाहिए एंड बाकी हम फॉरेन करेंसीज रखते हैं। ओके, उसके बाद जो सेकंड इंपॉर्टेंट फंक्शन है आरबीआई का वो है बैंकर्स टू द गवर्नमेंट। जो आरबीआई है ये एक्ट करता है as a banker to the government, as a agent and financial adviser to the government. अब एज ए बैंकर कैसे होता है? It manage accounts of the government. As a banker to the government ये एक्ट करता है बिकॉज ये सारे अकाउंट गवर्नमेंट के क्या करता है, मैनेज करता है। उसके बाद as a agent to the government कैसे है? It buys and sell securities on behalf of the government. जैसा कि मैंने आपके साथ डिस्कस किया था इन द मॉनेटरी पॉलिसी, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है ये sale and purchase of government securities करता है। ओके, तो इन दिस वे ये जो आरबीआई है ये एजेंट हो गया गवर्नमेंट का।
As an advisory to the government, और ये एक एडवाइजर भी है गवर्नमेंट का, because it frames policy to regulate the money market. Because जो आरबीआई है ये फ्रेम करता है policies to regulate the money market, और वो पॉलिसीज क्या फ्रेम करता है? Monetary policy. Now next अब हम डिस्कस करेंगे third function of Reserve Bank of India, which is bankers bank and supervisory role. As a bankers bank it has almost the same relation with the other banks in the country as a commercial bank has with its customers. Now, as a bankers bank, यानी कि बैंकों का बैंक कैसे है ये, जैसे कि एक कस्टमर के रिलेशन एक कमर्शियल बैंक के साथ होते हैं, इसी तरह कमर्शियल बैंक का रिलेशन सेंट्रल बैंक यानी कि आरबीआई के साथ होता है। ओके, जो आरबीआई है उसका कस्टमर कौन होता है? उसका कस्टमर कमर्शियल बैंक होता है, और कमर्शियल बैंक का बैंक होता है Reserve Bank of India. Now the central bank accept deposit from the commercial banks and offer them loan. जैसा कि हम कमर्शियल बैंक के अंदर जाते हैं, वहां पे अपने पैसे जमा करते हैं और जब हमें कभी ज़रूरत पड़ती है तो हम वहां से लोन भी लेते हैं। इसी तरह से इन द सेम वे जो कमर्शियल बैंक है वो भी आरबीआई के पास अपना डिपॉजिट रखता है, अपने पैसे रखते हैं, और जब उसको ज़रूरत पड़ती है तो वो आरबीआई से लोन भी लेता है। उसके बाद the central bank provides clearing house facilities to the commercial bank. जो सेंट्रल बैंक है वो क्लियरिंग हाउस फैसिलिटीज भी प्रोवाइड करता है किसको? कमर्शियल बैंक्स को। अब ये जो क्लियरिंग हाउस फैसिलिटी है ये क्या होती है, इसको मैं समझाऊंगा with a simple example. Let us suppose that दो पर्सन है, ठीक है, एक पर्सन ए है और दूसरा पर्सन बी है। जो ए है इसको पैसे देने हैं बी के वन थाउजेंड रुपीज। अब ए का जो अकाउंट है वो जे एंड के बैंक में है, ओके, और बी का अकाउंट किसके अंदर है? स्टेट बैंक में है। अब ए क्या करता है, ये अपने बैंक का चेक देता है बी को वन थाउजेंड रुपीज का। जो बी है वो अपने, अपने बैंक में चला जाता है, बैंक के अंदर जमा करता है और बैंक वाले उसको क्या करते हैं, वन थाउजेंड रुपीज देते हैं। बट वो जो चेक होता है वो स्टेट बैंक का नहीं होता है बल्कि जे एंड के बैंक का होता है। ओके, अब जे एंड के बैंक का भी अकाउंट और स्टेट बैंक का भी अकाउंट किसके पास होता है? सेंट्रल बैंक के पास होता है, यानी कि आरबीआई के पास होता है। तो आरबीआई क्या करता है, ये जो स्टेट बैंक है ये चेक के बदले में आरबीआई से वन थाउजेंड रुपीज लेता है। तो इसको हम कहते हैं clearing house facilities. Okay, next अब हमारे पास है in its supervisory role the central bank ensures that the commercial bank shows compliance to its.
directives particularly relating to CRR and SLR. Since जो आरबीआई है वो एज ए सुपरवाइजर भी है, in its supervisory role central bank ये इंश्योर करता है जो कमर्शियल बैंक है वो उसके डायरेक्टिव्स को फॉलो कर रहे हैं, फुलफिल कर रहे हैं, particularly relating to cash reserve ratio and statutory liquidity ratio. जो उसने सीआरआर एंड एसएलआर फिक्स कर रहा है, क्या कमर्शियल बैंक उसको फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। ओके, नाउ अब हम नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है lender of last resort. It means that if a commercial bank fails to get financial accommodation from anywhere, it approaches to the RBI as a last resort. जब एक कमर्शियल बैंक के अंदर फाइनेंशियल क्राइसिस आती है, वो किसी और बैंक से या किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट से हेल्प मांगता है, जब उसकी हेल्प कोई भी नहीं करता है तो लास्ट पे वो किसके पास अप्रोच करता है? आरबीआई के पास अप्रोच करता है as a last resort. Okay, RBI क्या करता है? आरबीआई उसको लोन देता है against the approved securities. Okay, by offering loan to the commercial bank in a situation of emergency, RBI ensures that the banking system of a country does not suffer any setback. अब आरबीआई जो है उस बैंक को लोन क्यों प्रोवाइड करता है? बिकॉज उस बैंक के अंदर एक फाइनेंशियल क्राइसिस आई हुई थी, होती है, ठीक है, और आरबीआई ये नहीं चाहता है जो कंट्री के बैंक है वो एक सेटबैक सफर ना करें। ओके, उसके बाद money market remain stable. Let us suppose that एक बैंक के अंदर फाइनेंशियल क्राइसिस आई होती है, ठीक है, अगर वो बैंक खत्म हो जाता है, कंगाल हो जाता है, बैंकरप्ट हो जाता है, जो मनी मार्केट है वहां पे भी स्टेबिलिटी नहीं रहेगी। Okay, so in order to maintain the stability in the money market and second thing कि कंट्री का कोई भी बैंक, अ, सेटबैक सफर ना करे, इसलिए जो आरबीआई है वो लोन प्रोवाइड करता है जिस बैंक के अंदर फाइनेंशियल क्राइसिस आई होती है। उसके बाद custodian of foreign exchange. RBI is the custodian of nation foreign exchange reserve. जो हम फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व रखते हैं, यानी कि जो हम बाहर की करेंसीज रखते हैं वो रखते हैं हम आरबीआई के पास। आरबीआई उसका क्या है? कस्टोडियन है, देखभाल करने वाला। It exercise managed floating to ensure stability of exchange rate in the international money market. उसके बाद जो आरबीआई है वो क्या एक्सरसाइज, एक्सरसाइज करता है? मैनेज्ड फ्लोटिंग। अब ये मैनेज्ड फ्लोटिंग क्या होता है? ये होता है sale and purchase of foreign exchange. जो फॉरेन एक्सचेंज होता है, जो फॉरेन करेंसीज होता है, उसकी सेल भी करता है, उसकी परचेज भी करता है। जब एक कंट्री के अंदर जो फॉरेन एक्सचेंज है वो कम हो जाता है, फॉरेन करेंसीज की सप्लाई कम हो जाती है, तो जो आरबीआई ने पहले खरीदी होती है उनको वो बेच देता है, ठीक है, उनको वो फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में बेच देता है, जिससे प्राइस क्या हो जाती है? स्टेबल हो जाती है। और जब हमारे पास फॉरेन करेंसीज की सप्लाई बहुत ज़्यादा होती है तो उस टाइम पे आरबीआई क्या करता है, खरीद लेता है, और जो मनी मार्केट है वहां पे जो एक्सचेंज रेट है उसको क्या करता है, स्टेबल करता है। नेक्स्ट हमारे पास है control of credit. The principal function of central bank is to control the supply of credit in the economy. सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे प्रिंसिपल फंक्शन जो सेंट्रल बैंक का है, जो आरबीआई का है, वो क्या है? Control the supply of credit in the economy. यानी कि जो लोन कमर्शियल बैंक प्रोवाइड करते हैं उसका जो अल्टीमेट कंट्रोल किसके पास होता है? आरबीआई के पास होता है। और वो कैसे कंट्रोल करता है ये मैंने आपको डिटेल में बताया है जब हमने मॉनेटरी पॉलिसी पढ़ा था। It implies increase or decrease in the supply of money in the economy by regulating the creation of credit. जो आरबीआई है ये इंक्रीज और डिक्रीज करता है सप्लाई ऑफ मनी, कैसे? बाय क्रिएटिंग द क्रेडिट, जो लोन है उसको क्रिएट करता है। The bank needs to control the supply of money to cope with the situation of inflation and deflation. अब जो सेंट्रल बैंक है, जो आरबीआई है, ये क्रेडिट के ऊपर कंट्रोल क्यों करता है? बिकॉज वो चाहता है इन्फ्लेशन एंड डिफ्लेशन की सिचुएशन को करेक्ट करना, ठीक है। During inflation supply of money is reduce. जब हमारे पास इन्फ्लेशन की सिचुएशन होती है तो उस टाइम पे कंट्रोल लगा जाता, लगाया जाता है क्रेडिट क्रिएशन पे, जिससे सप्लाई ऑफ मनी कम हो जाती है। और जब सिचुएशन ऑफ डिफ्लेशन होती है, जब मार्केट के अंदर पैसे बहुत कम होते हैं, तो उस टाइम पे जो सेंट्रल बैंक है वो इंजेक्ट करता है पैसे, ठीक है, यानी कि क्रिएशन ऑफ क्रेडिट को वो इंक्रीज कर देता है। तो ये थे हमारे पास important functions and role of Reserve Bank of India. अब हम पढ़ेंगे कुछ और function. The RBI performs a number of other developmental work. जो हमने इंपॉर्टेंट फंक्शंस पढ़े, इसके साथ साथ में आरबीआई बहुत सारे डेवलपमेंटल वर्क भी परफॉर्म करता है। उनके अंदर क्या क्या इंक्लूड होता है? Arranging credit for agriculture, agricultural activities के लिए जो क्रेडिट यानी लोन का अरेंजमेंट वो कौन करता है? Reserve Bank of India. Collecting and publishing the economic data, economic data को कलेक्ट करना, उसको पब्लिश करना। Buying and selling of government securities, ठीक है, ट्रेड बिल्स, ट्रेड बिल्स को, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को buy and sell and purchase करना, उसको भी कौन करता है? Reserve Bank of India. Buying and selling of valuable commodities, जो वैल्यूएबल जो कीमती कमोडिटीज है उनको भी सेल एंड परचेज कौन करता है? Reserve Bank of India. Also it acts as representative of government in the International Monetary Fund. IMF में भी जो रिप्रेजेंटेटिव होता है वो कौन होता है? Reserve Bank of India. Okay, इसको भी आप नोट डाउन कीजिएगा।
तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड क्लासमेट के साथ शेयर कीजिए और नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे MCQs on role of Reserve Bank of India. Thanks for watching.